Hello Everyone Aaj ke is video में हम बात करने वाले हैं Menojoy Capsule Ke Bare Me, जो कि इस कैप्सूल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा महिलाओं से जुड़ी समस्याओं में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है और यह काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Menojoy Capsule Ke Bare Me, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, हर एक पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन का क्या काम है, कौन-कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Menojoy Capsule, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। दस कैप्सूल की पैकिंग होती है, मैक्लोइड्स कंपनी की बनाई हुई यह मेडिसिन है। एक सौ चालीस एक सौ पचास रुपये की प्राइस में बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। अब बात करें Menojoy Capsule में क्या-क्या कॉम्बिनेशन है, तो इसमें आपको काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाते हैं। पहला कॉम्बिनेशन है जो कि Calcium है, दूसरा कॉम्बिनेशन है लाइफ नॉल एक्सट्रैक्ट, इसके साथ ही साथ तीसरा कॉम्बिनेशन है रेड क्लोवर एक्सट्रैक्ट। इसके साथ ही साथ इसमें आपको बहुत ही अच्छे अच्छे विटामिन मिल जाते हैं, जैसे कि vitamin C, vitamin B six, folic acid, vitamin D जैसे काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशनों से मिलकर के यह कॉम्बिनेशन को बनाया गया है, जो कि महिलाओं के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो बात करें इन सभी कॉम्बिनेशनों का क्या काम है। पहला कॉम्बिनेशन जो कि Calcium है, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बोन्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, हड्डियों को मजबूत करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, या हड्डियों में कोई भी समस्या होती है तो उनको यह कमी को पूरा करने में मददगार होता है। इसके साथ ही साथ दांत से जुड़ी और हड्डियों से जुड़ी समस्याओं को क्योर करने में Calcium काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ इसमें विटामिन डी है, जो कि Calcium को एब्जॉर्ब करने में काफ़ी मददगार होता है। इसके साथ ही साथ इम्यून सिस्टम को भी इम्प्रूव करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होते हैं। अब बात करें अगला कॉम्बिनेशन जो कि लाइफ नॉल एक्सट्रैक्ट है, जिसे ह्यूमुलस ल्यूपुलस एक्सट्रैक्ट भी कहते हैं, जो कि हर एक कैप्सूल में आपको 85 एम जी अवेलेबल हो जाता है, जो कि इसमें काफ़ी अच्छा एस्ट्रोजन प्रॉपर्टी पाई जाती है, जो कि इसका इस्तेमाल मीनोपोजल वुमेन्स होती हैं, जो बढ़ते उम्र में मीनोपोजल की समस्या के दौरान काफ़ी तरह की समस्याएं होती हैं। पेट में मरोड़ होना, पेट में दर्द होना, या त्वचा में लालीपन आना, मन में चिड़चिड़ाहटपन रहना, बालों का बहुत ज़्यादा झड़ना, इस तरीके की समस्या होती हैं, तो उन सभी कंडीशनों में दिया जाता है। इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा जो भी मीनोपोजल महिलाएं होती हैं, वुमेन्स होती हैं, उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। उसके दौरान जो भी समस्याएं आती हैं उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ यह स्किन को हेल्दी बनाए रखने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। फ्लश की समस्या होती हैं मीनोपोजल के दौरान, जो कि हाथ पैरों में बहुत ज़्यादा पसीना आता है, हाथ पैरों के तलवों में जलन होने की समस्या होती है, इसके साथ ही साथ शारीरिक कमजोरी होने की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा ब्लैक कोहास एक्सट्रैक्ट, जिसे रेड क्लोवर एक्सट्रैक्ट भी कहा जाता है, जो कि यह इनबैलेंस जो भी हार्मोन्स होते हैं, एस्ट्रोजन हार्मोन्स में जो भी इनबैलेंसी आती है, उन सभी कंडीशनों में इसे इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। यह नर्वस सिस्टम को इम्प्रूव करने का काम करता है, बेचैनी, हड़बड़ाहट जैसी समस्याओं में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ इसे मस्टल्जिया की समस्या में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है।
इंडाइजेशन की समस्या होती है, डाइजेस्टिव सिस्टम बिगड़ा हुआ होता है, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ अस्थमा जैसे कंडीशनों में भी इस्तेमाल करते हैं, तो इन सभी कंडीशनों में इसे इस्तेमाल किया जाता है। यह दोनों ही कॉम्बिनेशन मल्टीपल पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ इसमें अगला कॉम्बिनेशन है विटामिन सी, जो कि त्वचा से जुड़ी समस्या को क्योर करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, इम्यून सिस्टम को इम्प्रूव करता है, स्किन को हेल्दी बनाए रखने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। अगला कॉम्बिनेशन है विटामिन बी सिक्स, जिसे पैरिडॉक्सिन भी कहा जाता है। यह ब्लड में हीमोग्लोबिन लेवल को इम्प्रूव करता है, आरबीसी काउंट को इम्प्रूव करता है, बॉडी से टॉक्सिसिटी को निकालता है, मसल्स की जो वीकनेस होती है, मांसपेशियों में जो कमजोरी होती है, उनको यह दूर करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अगला कॉम्बिनेशन है फॉलिक एसिड, जिसे विटामिन बी नाइन भी कहा जाता है या फोलेट भी कहा जाता है, जो कि यह भी बहुत ही अच्छा होता है हीमोग्लोबिन को इम्प्रूव करने के लिए ब्लड में और आरबीसी काउंट को इम्प्रूव करता है, अल्जाइमर की समस्या को क्योर करता है, नर्वस सिस्टम को इम्प्रूव करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो इन सभी कॉम्बिनेशनों को मिला करके यह काफ़ी अच्छा इफेक्ट देने का काम करता है। इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा मीनोपॉजल समस्या में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है या वुमेंस में जो भी समस्याएं होती हैं तो उन सभी कंडीशनों में इसे इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। जो भी हार्मोनल इनबैलेंसिंग की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। बात करें इस कैप्सूल का क्या डोज होता है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज, हेल्थी कंडीशन और आप इसे किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज का कंफर्मेशन होता है। नॉर्मली इसे दिन में एक बार लिया जाता है, खाना खाने के बाद आप इसे रात को सोते वक्त आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका डोज का कन्फर्मेशन और इस दवा को लेना है या नहीं लेना है, इन सभी बातों का कन्फर्मेशन डॉक्टर की रेख देख में करते हैं तो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। इस दवा का इस्तेमाल डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर की सलाह के बाद करें। बात करें किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें और करते हैं तो डॉक्टर की रेख देख में करें। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, भूख न लगना, पेट में दर्द होना, चक्कर आना, त्वचा में लालीपन होना, इस तरीके के नुकसान देखने को मिल सकता है। तो यही था Menojoy Capsule के बारे में जानकारी। अगर आपको यह वीडियो, यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.